Hello friends, very good morning. कैसे हैं आप सब? कैसी चल रही है आपकी प्रिपरेशन? प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ। तो स्टार्ट करते हैं आज का यह सेशन। इस सेशन में हम बात करेंगे यहाँ पे जनरल नॉलेज और Rajbhasha Section के क्वेश्चंस को हम देखेंगे। अर्लियर वीडियोस में हमने AME एग्ज़ाम का जो टेक्निकल सेक्शन का जो क्वेश्चन है उसको देखा था। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। और ये जो पेपर का ट्रेंड है, इसमें जो क्वेश्चन आए हुए हैं और जो अभी सिलेबस दिया गया है उससे काफ़ी कुछ मिलता जुलता है, तो प्लीज़ इसको रेफरेंस मान के तैयारी करें। देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 91 है। What is the relation between time period and frequency in case of uniform circular motion? So the time period and frequency both are reciprocal to each other. Okay, both are inverse to each other. There is the inverse relation between them, so it is the reciprocal to each other. Option number B is the right answer. Time period equal to 1 upon frequency. Time period का मतलब क्या होता है? Time period is nothing होता है, time is, uh, time taken by object to complete one revolution. ठीक है, और इसी प्रकार फ्रिक्वेंसी की अगर बात करें तो frequency is the number of revolution completed by object in unit time. ठीक है, तो इस तरह से फ्रिक्वेंसी और टाइम पीरियड का रिलेशन आपस में इनवर्स रिलेशन है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 92 पे आते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 92 क्या है? Who was the founder of yoga philosophy? तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है। फाउंडर ऑफ योगा फिलोसफी कौन है यहाँ पे? तो पतंजलि। ठीक है, बेसिकली अगर हम बात करें तो ऑर्थोडॉक्स स्कूल जो होते हैं, ठीक है, orthodox school of Indian philosophy, तो there are 6 system of philosophy उसके अंदर। ठीक है, सबसे पहला है वैशेषिका, दूसरा है न्याय, तीसरा है सांख्य, चौथा है योगा, पांचवा है पूर्व मीमांसा और छठवां है उत्तर मीमांसा, जिसको हम वेदांता भी बोलते हैं।
तो इनके अगर फाउंडर की बात करें तो वैशेषिका जो है उसके फाउंडर हैं कन्नड़ा, कन्नड़। न्याय फिलॉसफी है उसके फाउंडर हैं गौतम, ऋषि गौतम। सांख्या इसके जो फाउंडर हैं वो हैं कपिल, ऋषि कपिल। योगा के फाउंडर हैं महर्षि पतंजलि। और पूर्व मीमांसा के फाउंडर हैं जैमिनी। और उत्तर मीमांसा जिसको वेदांता बोलते हैं उसके फाउंडर हैं महर्षि व्यास, ठीक है। और जैसे कि ऑर्थोडॉक्स स्कूल है जो कि आस्तिक, ऑर्थोडॉक्स मीन्स आस्तिक, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं सनातन धर्म, तो वो सनातन धर्म, ठीक है, उसको फॉलो करते हैं। और अनऑर्थोडॉक्स स्कूल जिसको नास्तिक बोलेंगे, जैसे चारवाक हो गया, बुद्धिस्ट हो गया, जैनिस्ट हो, जैनिज्म हो गया, ठीक है। तो योगा बेसिकली जो है, तो इसमें क्या बोला गया है, महर्षि पतंजलि ने बोला कि योगिक टेक्निक जो होती हैं वो हमारे बॉडी को या माइंड को, सेंस हो गया, ऑर्गन हो गया, इनको कंट्रोल करती हैं, ठीक है। और जब हमने अपने सेंसेस पे या बॉडी माइंड ऑर्गन्स पे कंट्रोल पा लिया तो इसका मतलब we have achieve the freedom और मुक्ति, ठीक है, तो हमें मुक्ति मार्ग मिल गया। तो ये कहना है महर्षि पतंजलि के योग सूत्रा का, ठीक है। नेक्स्ट है question number 93, light year is the unit of which are the following. तो लाइट ईयर सबको पता है डिस्टेंस का यूनिट है, सबको पता है। It is a very simple, it is the distance that light travels in one year. तो एक साल में, एक वर्ष में लाइट जो है जितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है उसे हम लाइट ईयर बोलते हैं। और इसका जो कैलकुलेशन है उसका हम रिजल्ट बताते हैं। तो one light year equal to होता है कितना, 9.46 ट्रिलियन किलोमीटर, ठीक है। तो 9.46 point four six into ten power twelve kilometre, nine point four six, इसको भी आप याद रखिए, nine point four six into ten power twelve kilometres is equal to one light year. Next है क्वेश्चन नंबर 94 पे आते हैं यहाँ पे, the magnitude of resultant of two vectors is maximum in which case. तो magnitude of the resultant of two vectors maximum कब होगा, ठीक है, when vectors act in the same direction और when vectors act in the opposite direction, when vectors act at 90 degree to each other, ठीक है। तो इसका आंसर यहाँ पे क्या होगा, when vector acts in the same direction. तो मैक्सिमम का केस हो गया और मिनिमम का केस कब होगा, when vectors act in the opposite direction. तो इस केस में क्या हो जाएगा, रिजल्टेंट मिनिमम हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। What was the name of Gautam Buddha's only son? तो गौतम बुद्ध का एक सन था, उसका नाम क्या है? Channa. So what was the name of Gautam Buddha's only son? Its answer will be Rahul. Okay, <clears throat> तो गौतम बुद्धा के बारे में कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं यहाँ पे। गौतम बुद्धा जो थे बेसिकली शाक्य मुनि जिनको बोलते हैं, सिद्धार्थ उनके बचपन का नाम था। इसके अलावा उनकी वाइफ का नाम यशोधरा और उनके बेटे का नाम राहुल था। He was the founder of Buddhism. उनके पेरेंट्स अगर बात करें तो शुद्धोधन और, अ, मा-, माया देवी, ठीक है, उनके पेरेंट्स थे। इसके अलावा, अ, he was born in Lumbini Nepal, ठीक है। At the age of 29 he left home and after 49 year, 49 consecutive days of meditation, hard meditation, he attain enlightenment under the peepal tree in Bodh Gaya, ठीक है, at the bank of Niranjana river, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि 49 दिन का कड़ी तपस्या करा उन्होंने, मेडिटेशन करा, उसके बाद जो है तो इन्हें इनलाइटनमेंट मिला। कहाँ पे? बोध गया में, इन विलेज, अ, जो है बिहार में है, under the peepal tree, peepal के पेड़ के नीचे और निरंजना रिवर के किनारे। उन्होंने फर्स्ट सरमन दिया था कहाँ पे? सारनाथ में दिया था, और जिसे धर्म चक्र प्रवर्तन बोला गया, ठीक है। और उनकी जो डेथ हुई थी वह कुशीनगर यूपी में हुई थी, ठीक है, जिसे महापरिनिर्वाण बोला गया। और इसके अलावा कुछ नेम है जैसे यहाँ पे दिए हुए ऑप्शन में, जैसे चन्ना दिया हुआ है, तो Channa he was the divine charioteer, means, अ, एक रॉयल, अ, सर्वेंट था वह, ठीक है, अ, जो बाद में डिसाइपल बन गया, उनका शिष्य बन गया, ठीक है। और इसके अलावा कंटका जो है basically Kantaka, uh, was the horse of Gautam Buddha. तो गौतम बुद्ध के नाम क्या, गौतम बुद्ध का जो हॉर्स था उसका नाम क्या था? कंटका। और जो कंडा था, he was the smith who gave his last meal as an offering, ठीक है। तो भीख जिसको बोलते हैं, ठीक है, तो भीख के रूप में जो है, अ, लास्ट मील जो है, अ, ड्यूरिंग कुशीनगर विजिट, अ, उनको कं-, कंडा ने जो है, कुंडा ने जो है, अ, तो उनको ऑफरिंग करा था, ठीक है।
इसके अलावा जैनिज़्म जो है तो उसमें 24 ग्रेट टीचर्स जिनको तीर्थंकर्स बोलते हैं वो हुए हैं। और जो लास्ट तीर्थंकर महावीरा हैं जिन्होंने जैनिज़्म को प्रोपोगेट करा, ठीक है, उनका जो जन्म स्थान है जैसे कि इनका लुम्बिनी है तो उनका कुंडल ग्राम है वैशाली में। उनके फादर का नाम Siddharth, mother Trishala. At the age of thirty years he left home, ठीक है, एंड uh, लगभग जो है बारह साल तक उन्होंने ऑस्टेरिटी को प्रैक्टिस किया, ठीक है। He wandered here and there and attend Kaivalya, और कैवल्य जो है इनलाइटनमेंट जिसको बोलते हैं, ठीक है। At the age of forty two उन्होंने जो है कैवल्य हासिल किया और उन्होंने अपना फर्स्ट सरमन दिया था, वो कहाँ दिया था? पावा, यूपी में दिया था, ठीक है। बुद्ध ने कहाँ दिया था? सारनाथ में दिया था। और जैन ने कहाँ दिया था? महावीर ने पावा, उत्तर प्रदेश में। और उनका डेथ कहाँ हुआ? पावापुरी, बिहार में, ठीक है। अच्छा, उनको जो कैवल्य मिला था वह कहाँ मिला था? उनको कैवल्य की प्राप्ति हुई थी जिम्भीक ग्राम में। कहाँ पे हुआ था? जैसे उनको सारनाथ में हुआ था तो इनको कैवल्य की प्राप्ति कहाँ हुई थी? जिम्भीक ग्राम, ग्राम में, अंडर द साल ट्री, ठीक है। जैसे वहाँ पीपल ट्री था, यहाँ साल ट्री है। जैसे वहाँ पे निरंजना रिवर था, यहाँ पे रिजुपालिका रिवर है, ठीक है। तो under the sal tree in the bank of Rijupalika river, ठीक है, महावीर गॉट कैवल्य, ठीक है। जैसे वहाँ इनलाइटनमेंट था, यहाँ पे क्या है? कैवल्य है, ठीक है। नेक्स्ट है question number 96, leakage of which gas had cause the Bhopal gas tragedy. तो मिथाइल आइसोसाइनाइड सबको पता है, ठीक है, methyl isocyanide C H three N C, ठीक है, is the reason for Bhopal gas disaster, ठीक है, इन द ईयर 1984 में हुआ था, ठीक है। टू और थ्री दिसंबर के बीच की रात थी वो, ठीक है, जिसमें ये एक्सीडेंट, मेजर एक्सीडेंट हुआ था, ठीक है। The capacity of a body to do work is known as, so बहुत सिंपल है, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं इसको। This is energy, option number D is the right answer. Question number 98 पर आते हैं यहाँ पे। In which are the following states of matter the interatomic, uh, or intermolecular distances is fixed? तो इंटरएटॉमिक डिस्टेंसेस और इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंसेस जो होती है वह सॉलिड के केस में ही फिक्स होती है केवल, ठीक है, लिक्विड और गैस के केस में फिक्स नहीं होती, ठीक है। So option number A is the right answer. Next question है, डेविड का जो उम्र है वह, अ, 2011 में कितना है? 27 ईयर है। तो what was his age in 2003, ठीक है, तो आठ साल का डिफरेंस हो गया यहाँ पे तो उन्नीस आठ सत्ताईस तैंतीस nineteen years. Okay so question number nineteen nine का डी होगा। नेक्स्ट है if a merchant offers a discount of twenty percent on the mark price of his goods and thus ends up uh, selling um, at a cost price what was the percentage markup? ठीक है तो इसको थोड़ा कैलकुलेट करिएगा आप परसेंटेज मार्कअप कितना होगा। ठीक है so it may be twenty five please calculate it. Next है क्वेश्चन राजभाषा के क्वेश्चन है यहाँ पे। संविधान सभा ने किस वर्ष हिंदी को स्वतंत्र भारत की राजभाषा के रूप में स्वीकार किया? तो इसका आंसर होगा 14 सितंबर 1949 ठीक है? दैट इज़ इसीलिए हम इसको जो है तो 14 सितंबर 1949 को हम 14 सितंबर को हम नेशनल हिंदी डे के रूप में मनाते हैं। इसके अलावा एक करंट की न्यूज़ है कि Fiji will be host the twelfth World Hindi Conference from February fifteenth to seventeenth twenty twenty three ठीक है? पंद्रह से सत्रह फरवरी 2023 को जो है तो Fiji will be host twelfth World Hindi Conference ठीक है? ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसको अभी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स जो हमारे डॉक्टर एस जयशंकर हैं, ठीक है, उन्होंने इसको क्लैरिफाई करा, ठीक है। तो फिजी का नाम याद रखिएगा। There will be the twelfth World Hindi Conference at Fiji, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, राजभाषा अधिनियम किस वर्ष बना? तो राजभाषा अधिनियम कब बना? 10 मई उन्नीस ठीक है। So option number C is the right right answer, tenth May 1963। Next question है, राजभाषा अधिनियम 1963 का संशोधन किस वर्ष किया गया? तो राजभाषा अधिनियम में जो संशोधन हुआ है इन द ईयर 1965 हुआ है। So option number C is the right answer. Next question है, प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किस वर्ष हुआ? देखिए बहुत सिंपल सिंपल से क्वेश्चन पूछा जा रहे हैं, हलवा question. So seven June 1955, seven June 1955 को राजभाषा आयोग का गठन किया गया, ठीक है। राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष जो थे वह बाला साहेब गंगाधर राव, ठीक है, जिसको हम बीजी खेर कमीशन भी बोलते हैं, ठीक है। So option number C is the right answer. Next question है यहाँ पे, केंद्रीय संसदीय Rajbhasha समिति के अध्यक्ष कौन है होते हैं? तो finance ministry, agriculture minister, railway minister और गृह मंत्री, home minister. So option number D is the right answer, that is केंद्रीय गृह मंत्री। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 107 पूछा जा रहा है, संसदीय Rajbhasha समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो संसदीय Rajbhasha समिति में कुल थर्टी मेंबर्स होते हैं, ठीक है। संसदीय Rajbhasha समिति में लोकसभा में कुल कितने मेंबर होते हैं? सो लोकसभा में टोटल ट्वेंटी मेंबर्स होते हैं लोकसभा से। संसदीय Rajbhasha समिति में राज्यसभा से कितने मेंबर होते हैं? तो there are ten members, ठीक है। नेक्स्ट है, संविधान की अष्टम अनुसूची में कितनी भाषाएँ सम्मिलित हैं? तो there are total twenty two languages, ठीक है। तो इस तरह से हमने इस पेपर के टेक्निकल सेक्शन और साथ में जीके और Rajbhasha सेक्शन को देख लिया यहाँ पे, ठीक है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और कोलीग के साथ शेयर करें। Thanks for watching this video, have a nice day.